Unacademy. Let's crack it.
नमस्कार दोस्तों, Pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है निधि। दोस्तों, Nepal जो कि हमारा पड़ोसी राष्ट्र है, जो हिंदू राष्ट्र के नाम से भी जाना जाता था 21वीं शताब्दी के शुरुआत तक, आज की स्थिति ये है कि यहाँ राजशाही यानी मोनार्की और हिंदू राष्ट्र दोबारा से बहाल किए जाने के लिए भयानक आंदोलन चल रहा है। क्या वाकई Nepal में मोनार्की वापस आ सकती है, राजशाही वापस आ सकती है? क्या है इसके पीछे के कारण, किस तरह का ये आंदोलन है, इन सब चीज़ों के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। शुरुआत करते हैं with the news. Pro monarchy stir rocks Kathmandu, Nepal की राजधानी। Protesters demand Nepal to be declare declared Hindu state. फिर से हिंदू राष्ट्र बनाने की मांग भी बहुत तेजी से बढ़ रही है। Nepal की जो कैपिटल है काठमांडू, वहाँ पे बहुत ज़्यादा डेमोन्स्ट्रेशंस देखे जा रहे हैं, जहाँ पर जो आंदोलनकारी हैं वो डिमांड कर रहे हैं कि जो सदियों पुरानी जो राजशाही है इस राष्ट्र की, उसको वापस से रिस्टोर किया जाए और फिर से Nepal को एक हिंदू राष्ट्र घोषित किया जाए। मैं यहाँ आपको बता दूं कि 200 से ज़्यादा सालों तक Nepal में मोनार्की रही है, राजशाही रही है, राजे महाराजे हुआ करते थे, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की थी, ठीक है। उसके बाद अनटिल रिसेंटली 21वीं शताब्दी की शुरुआत में यहाँ पर नया संविधान आया, जिसके बाद ये एक, ये कह सकते हैं कि पार्लियामेंट्री सिस्टम यहाँ पर शुरू हुआ गवर्नमेंट का, ठीक है। अब इस प्रोटेस्ट में कम से कम 30 लोग, जिसमें 5 पुलिस वाले भी थे, वो इंजर हुए हैं, जब नेपालीज राइट पुलिस ने बैटन्स और टीयर गैसेस यूज़ किए ताकि प्रोटेस्टर्स को डिस्पर्स किया जाए। और जो प्रोटेस्टर्स हैं दो अलग अलग ग्रुप से आते हैं जो एक दूसरे से क्लैश कर रहे थे। खैर, हम इस प्रोटेस्ट के बारे में इतना डिटेल में नहीं जाएंगे, इन ग्रुप्स के बारे में भी नहीं डिस्कस करेंगे। हम बात करेंगे Nepal में ये स्थिति क्यों उत्पन्न हुई, क्या प्रोटेस्टर्स की मांग है, वो क्या चाहते हैं, उसके कारण क्या हैं और कैसे इसकी शुरुआत हुई, ठीक है। चलिए शुरू करने से पहले मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन आप सभी के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों। ये मेरा इंट्रोडक्शन है, ये मेरा Telegram Channel है जहाँ पर आप मुझे फॉलो कर सकते हो मेरी सभी क्लास की अपडेट, शेड्यूल्स और पीडीएफ्स के लिए। इसके अलावा आपको कोई भी डाउट, कंफ्यूजन या क्वेरीज हैं with respect to the subscription etcetera, तो भी आप यहाँ पर आप मुझे फॉलो करके मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हो। इसके अलावा मेरा कोड है एन डी लाइव टेन। आप इस कोड का इस्तेमाल करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए एक फॉर्म है उसको फिल कर सकते हैं। साथ में अगर आप ऑफलाइन सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो भी आप इस कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं, so that actually I can help you in your preparation and mentor you, guide you. चलिए, Unacademy का एक सेंटर बहुत जल्दी प्रयागराज में खुलने वाला है। यहाँ से अपनी आईएएस की जर्नी आप शुरू कर सकते हैं Unacademy के साथ। एडमिशंस ओपन है यहाँ पर फॉर जीएस फाउंडेशन बैच 25-26। बैचेस यहाँ पर 15 दिसंबर से शुरू हो जाएंगे। एनरोलमेंट आपको करना है बिफोर थर्टीएथ नवंबर। अगर आप एनरोल करते हैं 30 नवंबर से पहले, तो अगर आप पहले 100 स्टूडेंट्स में हैं तो आपको 40% यहाँ डिस्काउंट भी मिलेगा आपकी फीस में। आप जा सकते हैं और सेंटर पर भी डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप इस फ़ोन नंबर पर भी बात कर सकते हैं अपने डाउट्स एंड क्वेरीज के लिए।
इसके अलावा हमारे जो दिल्ली सेंटर्स हैं, offline centres which is Karol Bagh centre and Mukherjee Nagar centre, यहाँ पर जाकर भी आप एनरोल कर सकते हैं अगर आप दिल्ली आसपास के रीजन में रहते हैं तो। With my code N D live ten अगर आप तीस नवंबर से पहले एनरोल करते हैं तो आपको थर्टी फाइव परसेंट तक का कोर्स फी में डिस्काउंट यहाँ पर मिल जाएगा। Do not forget to use my code N D live ten guys. ये फाउंडेशन बैच ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी सिक्स के लिए एनरोलमेंट स्टार्ट हो गए हैं, बैचेस भी तीस नवंबर से शुरू हो जाएंगे। ना Nepal के जो आखिरी राजा थे ज्ञानेंद्र, उनको सत्ता से बेदखल कर दिया गया था दो हज़ार छह में और दो साल बाद Nepal एक डेमोक्रेसी, लोकतंत्र घोषित कर दिया गया था, बन गया था और मोनार्की को, राजशाही को यहाँ पर अबॉलिश कर दिया गया था as a part of deal. एक डील हुई थी जिसने एंड कर दिया था एक डेकेड लॉन्ग माओइस्ट इंसर्जेंसी। यहाँ पर आ, माओवादियों का एक पूरा संघर्ष चला है बहुत लंबे समय तक, मतलब दसियों साल तक ये इंसर्जेंसी यहाँ पर रही, जिस इंसर्जेंसी को ख़त्म करने के लिए मोनार्की को अबॉलिश किया गया क्योंकि यही डील थी माओवादियों से, और Nepal को एक लोकतंत्र घोषित कर दिया गया दो हज़ार आठ में। यहाँ मैं आपको बता दूं कि दसियों हजार प्रोटेस्टर्स ने you know streets पर जाकर ये प्रोटेस्ट किया है, ये आंदोलन किया है, ये नेशनल फ्लैग वेव कर रहे हैं और ये चाहते हैं कि इनके जो फॉर्मर किंग हैं उनकी वापसी हो जाए, मतलब वापस से Nepal में राजशाही की घोषणा कर दी जाए, वापस से Nepal जो है राजशाही बन जाए, मोनार्की बन जाए। अगर हम प्रोटेस्ट की बात करें दोस्तों तो इस मूवमेंट को लीड कर रहे हैं एक बिजनेसमैन दुर्गा प्रसाईं, जो डिमांड कर रहे हैं कि जो फिलहाल कोलिशन गवर्नमेंट है Nepal में, जिसको हेड कर रहे हैं माओवादी प्राइम मिनिस्टर पुष्प कमल दहल, जिनको प्रचंडा के नाम से भी जाना जाता है, वो स्टेप डाउन कर दें। अब ये जो पूरा मूवमेंट चल रहा है, पूरा जो आंदोलन चल रहा है, ये पार्ट है सिटीजन्स कैंपेन का, जिसको दुर्गा प्रसाईं लीड कर रहे हैं। और दुर्गा प्रसाईं मैं आपको बता दूं कि मेंबर हैं केपी ओली, जो पूर्व प्रधानमंत्री भी रहे हैं, ऑपोजिशन में हैं, led Communist Party of Nepal Unified Marxist Leninist C P N U M L, ठीक है, ये इसका हिस्सा है। तो मतलब ऑपोजिशन की तरफ से भी यहाँ पर ये पूरा पूरा प्रोटेस्ट जो है उसको सपोर्ट, समर्थन पूरा मिल रहा है। ना प्रसाईं क्या चाहते हैं, ये चाहते हैं कि जो Nepal है उसका जो करंट कॉन्स्टिट्यूशन है, जो दो हज़ार पंद्रह में अडॉप्ट किया गया था, जो प्रेजेंट संविधान है, उसको रिप्लेस कर दिया जाए नाइनटीन नाइंटी के संविधान से, जो प्रोमलगेट किया गया था किंग जो राजा बीरेंद्र थे उनके द्वारा। तो मतलब दो हज़ार पंद्रह वाले संविधान को वापस से दो उन्नीस सौ नब्बे वाले संविधान से रिप्लेस कर दिया जाए, ये इनकी डिमांड है। तो बेसिकली दोबारा से Nepal को राजशाही बनाने की ये मांग कर रहे हैं या कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बनाने की मांग कर रहे हैं। तो जो नाइनटीन नाइंटी का जो संविधान था, अगर उसके बारे में बात करें, इसको रिपील किया गया था। नाइनटीन नाइंटी के संविधान को पहले रिपील किया गया दो हज़ार सात में और उसके बाद अल्टीमेटली इसको रिप्लेस कर दिया गया था दो हज़ार पंद्रह में एक नए संविधान से, जिसने Nepal को एक कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की से इलेक्टेड पार्लियामेंट वाला देश या डेमोक्रेसी या लोकतंत्र बना दिया था, जहां पर ह्यूमन और पॉलिटिकल राइट्स को इंश्राइन किया गया था संविधान में। ठीक है, अभी जो मोमेंटम है इस पूरे मूवमेंट का, ये बहुत हफ्तों से इसने काफ़ी ज़्यादा एक तरह से कह सकते हैं कि you know लोगों की नज़रों में आ गया है। पॉलिटिकल, ब्यूरोक्रेटिक या सिक्योरिटी स्टैब्लिशमेंट जो है, इससे बड़ा सरप्राइज में आ गए हैं सब लोग, एकदम से बहुत बढ़ चढ़कर ये मूवमेंट सामने आ गया है। और ये जो मूवमेंट है अप्रसायन का, ये कहीं ना कहीं बहुत ही बड़ी थ्रेट भी बन गया है सरकार के लिए और करंट पॉलिटिकल ऑर्डर के लिए, मतलब जो प्रचंडा की सरकार है उसके लिए, जो फिलहाल स्थिति है Nepal में, उसके लिए एक बहुत बड़ा खतरा भी बनकर उभर कर आया। अगर हम कारणों की बात करें कि मूवमेंट इतना ज़्यादा, इसको मोमेंटम क्यों मिल रहा है, इतना ज़्यादा चर्चाओं में कैसे बन गया है ये, तो इसके पीछे कुछ प्रमुख कारण है, जिसमें सबसे पहला कारण ये है दोस्तों कि Nepal की जो जनता है ना, वो बहुत ज़्यादा गुस्से में है। वो बहुत ज़्यादा गुस्से में है क्योंकि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो डिलीवर ही नहीं कर पाई हैं कुछ भी, वो फेल हो गई हैं, चाहे वो रूलिंग पार्टी हो चाहे वो ऑपोजिशन पार्टी हो, यानी चाहे वो प्रचंडा की पार्टी हो या वो केपी ओली की पार्टी हो, जो भी उन्होंने प्रॉमिस किया है वो उसको पूरा नहीं कर पाए हैं। तो लोग गुस्से में हैं, लोग चाहते हैं वापस से वही स्थिति आ जाए जैसी पहले थी। इसके अलावा लोगों को ये भी गुस्सा है कि जो भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो पहले तो करप्ट हैं, भ्रष्टाचार बहुत ज़्यादा है, और जो पॉलिटिशियंस हैं वो सत्ता के भूखे माने जा रहे हैं, बिल्कुल भी अनैतिक हैं और बिल्कुल जनता के लिए काम ही नहीं करना चाहते। ये इनकी इमेज है यहाँ पर। दूसरा, Nepal में बहुत ज़्यादा इस समय अनएम्प्लॉयमेंट है, मतलब लोगों के पास रोज़गार नहीं है, बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है। इसके अलावा इन्फ्लेशन, जो मुद्रास्फीति है वो बढ़ती जा रही है, फाइनेंशियल क्राइसिस बहुत ज़्यादा भयानक हालत में है, मतलब पूरा देश की जो इकोनॉमी है वो त्रस्त है फाइनेंशियल क्राइसिस के चलते। पुअर गवर्नेंस की वजह से लोगों में गुस्सा है अगेंस्ट द सिस्टम, तो गुस्से में है बहुत ज़्यादा लोग इन सब कारणों से, मतलब जो चीज़ें प्रॉमिस की गई हैं वो किया नहीं किया है, चाहे वो इकोनॉमिक कंडीशन हो देश की वो नहीं सुधर रही है, चाहे वो प्रॉपर फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करें तो काठमांडू वैली के बाहर कोई प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं है, हेल्थ केयर अच्छी नहीं है, पुअर हेल्थ केयर है, एजुकेशन फैसिलिटीज़ नहीं है लोगों के लिए, सोशल सिक्योरिटी नेटवर्क जो है वो पूरा रूडिमेंट्री है, वो डिसफंक्शनल है पूरी तरह से। और कहीं ना कहीं इन सब हालातों के चलते जितने भी साल का समय दिया गया Nepal में कि राजनीति को डेमोक्रेटिक स्तर पर काम करने के लिए, उसमें वो विफल हो गए, जिसके चलते जो लोग हैं उनका भरोसा जो है पार्लियामेंट्री डेमोक्रेटिक सिस्टम से उठ गया है, तो वो खुद चाहते हैं कि इसमें बदलाव आए। तीसरा प्रमुख कारण ये है कि लाखों लोग जो हैं देश के, उनके उन्हें मतलब they have been robbed of their hard earned savings.
उनके पैसों से उनको हाथ धोना पड़ा है, उनकी मेहनत की कमाई से उनको हाथ धोना पड़ा है कोऑपरेटिव्स और माइक्रो फाइनेंस कंपनीज के द्वारा, जिनके पेट्रन्स कौन है? यही पावरफुल पॉलिटिशियंस। तो इनके चलते लोगों का मेहनत की कमाई जो है वो डूब गई है, जिससे अगेन गुस्सा और ज़्यादा जनरेट हुआ है लोगों के बीच में। तो बेसिकली गुस्सा है और अलग अलग कारणों से गुस्सा है। बेसिकली गुस्सा है फेलियर ऑफ द सिस्टम को लेकर, गुस्सा है पार्लियामेंट्री जो डेमोक्रेसी के तहत जो चीज़ें डिलीवर करनी चाहिए वो डिलीवर ना होने का गुस्सा है, उसका फेलियर का गुस्सा है, लोगों के हितों में काम नहीं हो रहा उसका गुस्सा है, देश की जो लचर व्यवस्था है आर्थिक या सामाजिक या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर पर उसका गुस्सा है। इसके अलावा चौथा कारण क्या है कि लोग बहुत ज़्यादा गुस्से में हैं और वो अपनी जो स्थिति है, जो आने वाला फ्यूचर है, उसको वो अंधेरे में देख रहे हैं, अंधकार में देख रहे हैं और कहीं ना कहीं उनका ये बिलीफ वापस लौट रहा है कि Nepal के लिए संवैधानिक राजशाही ही सबसे बेहतर तरीका है सरकार चलाने का। इसके अलावा क्योंकि राष्ट्र में Nepal में बहुत ज़्यादा हिंदू पॉपुलेशन है तो उनको वो कहीं ना कहीं जो राजा हैं उनको भगवान विष्णु का एम्बॉडीमेंट मानते हैं, उसका अवतार मानते हैं, तो वो बिलीफ सिस्टम बहुत स्ट्रांग है यहाँ पर। इसी वजह से वो इस बिलीफ के अराउंड वियरिंग कर रहे हैं, वियर कर रहे हैं कि किंग ज्ञानेंद्र को ओवरथ्रो करना, उनको हटाना 2008 में बिल्कुल अनसेरेमोनियस जिस तरीके से उनको हटाया गया, ये देश के लिए गलत हुआ है, ऐसे नहीं किया जाना चाहिए था, जिसके बाद से चीज़ें गलत होती जा रही हैं राज्य में, राष्ट्र में, सॉरी। नाउ इसके अलावा जो गुस्सा है बहुत ज़्यादा हिंदुओं में, स्पेशली हिंदुओं में, वो बढ़ता जा रहा है क्योंकि 2007 के बाद से Nepal को धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र में कन्वर्ट किया जा रहा है, सेक्युलरिज्म आ रहा है। अब सेक्युलरिज्म क्यों ऐसा लग रहा है कि ये गलत है? क्योंकि यहाँ पे जो हिंदू राष्ट्र का स्टेटस है, जैसे ही ये बदला, जैसे ही इसको सेक्युलर राष्ट्र घोषित किया गया, सेक्युलर बनाने के प्रयास किए गए, वैसे ही क्रिश्चियंस और मुस्लिम्स जो लोग हैं उनका आना शुरू हो गया देश में और उन्होंने देश की गरीबी, देश की जो गरीब जनता है उसका फ़ायदा उठाया है, जिसके चलते बहुत सारे गरीब हिंदुओं को क्रिश्चियनिटी में और इस्लाम में कन्वर्ट किया है, लालच देकर उनको मैनिपुलेट किया है। तो ये भी बिलीफ सिस्टम है, ये भी मानना है वहाँ पर। और इसी वजह से ये जो आंदोलनकारी हैं, जो जनता है, जिनको इतना गुस्सा है, वो चाहते हैं कि Nepal को फिर से हिंदू राष्ट्र का दर्जा मिलना चाहिए, सेक्युलर राष्ट्र नहीं चाहिए इनको, यहाँ पर इनकी क्लियर डिमांड है। इस वजह से ये जो पूरा का पूरा मूवमेंट है, जो पूरा का पूरा आंदोलन है, वो इतना ज़्यादा बढ़ चढ़ कर देखने को मिल रहा है, इसकी सुना सुनवाई हो रही है। अभी हाल ही में न्यूज़ पढ़ रही थी जहाँ पर ये भी कहा गया है कि शायद इसमें कहीं ना कहीं कोई चाइनीज़ गवर्नमेंट का भी रोल है। क्या है वो एग्जैक्टली मैंने नहीं पढ़ा पूरा, लेकिन ये भी निकल कर आ रहा है। अगर Nepal के बैकग्राउंड की हम बात करें तो Nepal लगभग दो सौ उनतालीस सालों तक राजशाही राष्ट्र रहा है अनटिल 2008, जब एक स्पेशली इलेक्टेड असेंबली ने अबॉलिश कर दिया था सिस्टम ऑफ मोनार्कियल स्टेट वाला, जो कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की थी उसको, ताकि जो माओइस्ट इंसर्जेंसी थी Nepal में उसको ख़त्म किया जा सके, जो माओवादी पूरा आंदोलन चल रहा था उसको ख़त्म किया जा सके। और इस आंदोलन में 1996 से लेके 2006 के बीच में 17,000 लोगों ने अपनी जान गंवाई है। इसके बाद ही Nepal एक रिपब्लिक या फेडरल रिपब्लिक स्टैब्लिश हुआ। लेकिन अ, इतने पूरे ड्यूरेशन में 2008 के बाद से 2023 तक यहाँ पर पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी जो है वो अभी भी ऐसी की ऐसी ही है और ये एक बहुत भयानक सपने जैसा है Nepal के, जहाँ 10 से ज़्यादा बार सरकारें बदली जा चुकी हैं, इकोनॉमिक डेवलपमेंट एक के दरकिनार किया हुआ है, उसमें कुछ नहीं हो रहा है, जिसके चलते मतलब कोई बड़ा कोई इम्प्रूवमेंट नहीं दिख रहा है, जिसके चलते लाखों लोग, लाखों यंग जो जनरेशन है, जो लाखों नई जनरेशन है, यंग लोग हैं, वो काम ढूंढ रहे हैं बाहर देशों में जाके, चाहे वो मलेशिया हो, साउथ कोरिया हो या मिडल ईस्ट, इतनी बुरी स्थिति में है। तो आज की स्थिति ये है जिसके चलते अब ये डिमांड कर रहे हैं कि वापस से राजशाही कन्वर्ट कर देना, राजशाही में कन्वर्ट कर देना चाहिए, वापस से संवैधानिक जो राजशाही थी वही स्टैब्लिश की जानी चाहिए Nepal में, और Nepal को फिर से हिंदू राष्ट्र का दर्जा मिलना चाहिए। This is the demand. तो आपके अकॉर्डिंग क्या ये डिमांड जायज़ है, मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा दोस्तों। That will be all from my side. I hope you like the session. Do not forget to like, share and subscribe to the channel, and also hit the bell icon so that you get notifications for our latest updates. ND Live 10 मेरा कोड है, अगर आपको सेशन पसंद आया हो तो ये कोड भी description box, sorry comment section में ज़रूर लिखिएगा, सो दैट मुझे पता लग जाए मेरे कितने पुराने जो लर्नर्स हैं वो अभी भी मेरे साथ यहाँ पर जुड़े हुए हैं, और जो नए आए हैं आप भी लिख दीजिए ताकि मुझे पता लगे कि नए लोग कितने। So that will be all from my side. Thank you so much. God bless. Take care. Bye bye.